नमस्कार दोस्तों, NK Monitor चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके जीवन में उठापटक कुछ ज़्यादा ही हो रही है तो एक बात पर गौर करें, कहीं आप शनिवार के दिन कुछ ऐसे कार्य तो नहीं कर रहे जिनकी सख्त मनाही है। अगर ऐसा है तो फिर आप ऐसा करना तुरंत बंद करें। दोस्तों, मान्यता यह है कि ऐसा करने से शनि देव कुपित हो जाते हैं और जीवन में दुख तकलीफें बढ़ जाती हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि शनिवार को आखिर ऐसे वो चार काम कौन से हैं जिन्हें भूल कर भी नहीं करना चाहिए। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनिदेव की पूजा में दान के लिए काले तिल का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा पीपल के वृक्ष पर भी काले तिल चढ़ाने का नियम है। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि शनिवार को काले तिल कभी भी नहीं खरीदने चाहिए। ऐसा करने से शनि देव नाराज हो जाते हैं और आपके सभी कार्यों में अवरोध आने शुरू हो जाते हैं। नंबर दो, दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनिवार के दिन सरसों के तेल को खरीदना बेहद अशुभ होता है। मान्यता यह है कि इस दिन तेल खरीदने से घर में नकारात्मकता बढ़ती है, अशुभ घटनाएं होने लगती हैं। हालांकि शनिवार को काले कुत्तों को सरसों के तेल से बना हुआ हलवा खिलाने से शनि की दशा टलती है। शनिवार को सरसों या किसी भी पदार्थ का तेल खरीदने से वह रोगकारी होता है। नंबर तीन, दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनिवार को लोहे का बना सामान बिल्कुल भी ना खरीदें। माना जाता है कि शनिवार को लोहे का सामान खरीदने से शनि देव नाराज हो जाते हैं, लेकिन इस दिन लोहे से बनी चीजों का आप दान कर सकते हैं, क्योंकि शनिदेव की कोप दृष्टि निर्मल होती है। लेकिन अगर खरीदारी की जाए तो तमाम दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। नंबर चार, दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर आपको नमक खरीदना हो तो बेहतर ये होगा कि शनिवार के बजाय किसी और दिन खरीदें। मान्यता यह है कि शनिवार को नमक खरीदने से शनि देव नाराज हो जाते हैं और जातक पर कर्ज का बोझ दिन ब दिन बढ़ता ही जाता है। इसके अलावा कई तरह की बीमारियां भी घेर लेती हैं।